वेल हेलो दोस्तों, आज मैं एक 2008 में रिलीज़ हुई एक हॉरर और कॉमेडी मूवी की स्टोरी एक्सप्लेन करने वाला हूँ। ये एक zombie movie है और इस मूवी को स्टार्ट करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी ऑन कर लो, जिससे सभी latest movies का इन्विटेशन आप तक पहुँचता रहे। So let's begin with the movie zombie strippers. जैसे ही मूवी स्टार्ट होती है, हम एक हॉस्पिटल में डॉक्टर चेसफील्ड और उसके असिस्टेंट जेनेट को देखते हैं। डॉक्टर अपने सामने बहुत से लोगों को ज़ॉम्बीज बनते हुए देख रहा था। वो ज़ॉम्बीज एक दूसरे को खा भी रहे थे। डॉक्टर ने सभी ज़ॉम्बीज को एक कमरे में बंद कर रखा था ताकि वो ज़ॉम्बीज कमरे से बाहर आकर और लोगों को ज़ॉम्बीज ना बना दें। डॉक्टर उन ज़ॉम्बीज से निपटने के लिए कुछ मिलिट्री के सोल्जर्स को बुलाता है। कुछ समय में वो सोल्जर्स पहुंच जाते हैं। उन सोल्जर्स का लीडर केमस डॉक्टर से उन ज़ॉम्बीज के बारे में पूछता है। डॉक्टर बताते हैं कि हॉस्पिटल में एक वायरस की वजह से सभी लोग ज़ॉम्बीज बन गए हैं और उनकी हालत बहुत खराब है। ये सुनकर केमस अपनी टीम के साथ अंदर जाने का डिसाइड करता है। उनके साथ उस मिशन में एक नया सोल्जर भी होता है और उसका नाम है जैक। जैक अपने पहले मिशन पर आया था और उसके साथ वाले सोल्जर्स उसे अजीब अजीब बातें कहकर उसे डराने लगते हैं। फिर कैमस और उसकी टीम उस हॉस्पिटल में जाते हैं। उन ज़ॉम्बीज को देखकर वो सब सोल्जर्स हैरान थे। फिर डॉक्टर उन्हें एक ज़ॉम्बी दिखाता है जिसे उन्होंने चेन से बांध रखा था। डॉक्टर बताते हैं कि ये सब चेमू वायरस की वजह से ज़ॉम्बीज बने हैं। डॉक्टर की असिस्टेंट बताती है कि चेमू वायरस इंसान के दिमाग पर असर करता है, इसीलिए ज़ॉम्बी बनने के बाद भी वो अपना काम यानी कि प्रोफेशन नहीं भूलते। कैमस डॉक्टर से उन ज़ॉम्बीज को मारने के बारे में पूछता है तो डॉक्टर बताते हैं कि उन ज़ॉम्बीज को मारने का बस एक ही तरीका है। ये सुनकर कैमस अपनी गन से सामने बंधे हुए ज़ॉम्बीज को मार देता है। डॉक्टर उन्हें ज़ॉम्बीज मारने के लिए इलेक्ट्रोमैग्नेटिक पल्स वाली गन दे देता है। फिर वो सोल्जर्स अपना सूट पहनकर उन ज़ॉम्बीज को मारने चले जाते हैं। एक सोल्जर नाइट ग्लासेस की मदद से उन्हें रास्ता बताने लगती है। कैमस की टीम हॉस्पिटल में जाकर ज़ॉम्बीज को मारना शुरू कर देती है। थोड़ा आगे जाने पर सोल्जर्स को दोनों साइड से ज़ॉम्बीज घेर लेते हैं। फिर सोल्जर्स इलेक्ट्रोमैग्नेटिक गन फायर करके उन ज़ॉम्बीज को मार देता है, लेकिन कुछ समय बाद ही वो ज़ॉम्बीज वापस जिंदा हो जाते हैं। मतलब इलेक्ट्रोमैग्नेटिक गन से उन्हें कुछ नहीं हुआ। फिर वो सब हमला कर देते हैं। उसी दौरान जैक के हाथ पर एक ज़ॉम्बी काट लेता है। इससे अब जैक इन्फेक्टेड हो चुका था। फिर कैमस के कहने पर वो सभी एक कमरे में आ जाते हैं। ज़ॉम्बीज भी उस कमरे में आने लगते हैं। फिर वो सब लगातार उन ज़ॉम्बीज पर फायरिंग करने लगते हैं, जिससे कि फाइनली सभी ज़ॉम्बीज मारे जाते हैं। उस हॉस्पिटल के स्टाफ का एक डॉक्टर ज़ॉम्बीज के काटे जाने से इन्फेक्टेड हो गया था, इसलिए कैमस उसे ज़ॉम्बी बनने से पहले ही मरवा देता है, जिससे वो किसी और को भी ज़ॉम्बी ना बना सके। ये सब कुछ जैक वहाँ खड़े होकर देख रहा था। वो काफी डर जाता है और वहाँ से छुपकर टेरेस पर आ जाता है। वो वहाँ से एक कमरे के बेसमेंट में चला जाता है, क्योंकि उसे लग रहा था कि अगर वो अपने साथियों के पास गया तो वो उसे मार देंगे।
जैक वहाँ से एक अंधेरे कमरे में आ जाता है। जब वहाँ की लाइट ऑन होती है तो हमें पता चलता है कि जैक एक क्लब में आ गया है। जैक को पकड़कर एक आदमी स्टेज से नीचे गिरा देता है। फिर जैक देखता है कि एक लड़की स्टेज पर बोल्ड डांस कर रही है। देखते ही देखते वो लड़की अपने कपड़े भी उतार देती है और न्यूड डांस करने लगती है। उस लड़की का नाम केट होता है। दरअसल ये क्लब इलीगल तरह से एक खुफिया जगह पर चल रहा था। केट का न्यूड डांस देखकर वहाँ बैठी जनता काफी खुश होती है और केट पर पैसे लुटाने लगती है। इसके बाद उस क्लब में एक जैसी नाम की लड़की आती है। जैसी गेट पे खड़े गार्ड से वहाँ की मैनेजर ब्लाबात्स्की के बारे में पूछती है तो गार्ड उसे ब्लाबात्स्की का पता बता देता है। तभी जैसी के जाने के बाद उसका फ्रेंड डेविस भी वहाँ आता है। गार्ड उसे अंदर आने से मना करता है, पर डेविस उसे बिना कहे ही अंदर आ जाता है। वहीं जेनी ब्लाबात्स्की से मिलती है। ब्लाबात्स्की उसे बाकी डांसर से इंट्रोड्यूस करवाती है। ब्लाबात्स्की वहाँ आने वाली नए डांसर्स को गाइड करती है। वो जैसी को उसकी सीट देती है और उसे तैयार होने को कहती है। तभी वहाँ का मालिक आयान आ जाता है। उसके आते ही एक डांसर उसे टच करती है। वो उससे दूर होता है और कहता है कि अगर तुमने मुझे फिर से टच किया तो मैं तुम्हें मार दूंगा। आगे स्टेज पर डांस करने एक लिलिथ नाम की लड़की आती है। सबको डांस करने के लिए कुछ समय दिया जाता है। वो डांस करती है पर लोगों को उसका डांस पसंद नहीं आता और वो उस पर कम पैसे लुटाते हैं। ये देखकर अयान कहता है कि अब डांस करने आएगी जेनी। लिलिथ वहाँ से गुस्सा में चली जाती है क्योंकि उसका डांस पूरा नहीं हुआ था। जेनी स्टेज पर लोगों को इम्प्रेस तो करती है पर उतना नहीं जितना केट करती है। वहीं जैसी अपने बैग में से सामान निकाल रही होती है, वो जीसस की एक फोटो को निकालकर अपने सामने रख देती है। ये देखकर उसके बगल में बैठी एक डांसर उसका मजाक बनाने लगती है, लेकिन जैसी उसकी बातों का बुरा नहीं मानती और हंसती रहती है। इधर जब स्टेज पर डांस चल रहा था तभी जैक वहां गिर जाता है। उसके पास खड़े आदमी उसे उठाने लगते हैं। उन्हें लगता है कि वो मर गया, लेकिन तभी उसकी आंखें खुल जाती हैं। इधर जब जैसी अपनी ड्रेस देख रही होती है तभी वहां उससे मिलने उसका दोस्त डेविस आता है। डेविस जैसी से उस क्लब में डांस करने की वजह पूछता है। जैसी उसे बताती है कि उसे अर्जेंटली कुछ पैसों की जरूरत है, वो उन पैसों से अपनी ग्रैंड मदर का इलाज करवाएगी और इतना ही कहकर वो वहां से चली जाती है। इधर आयन अनाउंस करवाता है कि अब स्टेज पर डांस करेगी जैसी। फिर जैसी स्टेज पर आती है और डांस करना शुरू करती है। पहले तो जैसी ठीक डांस कर रही थी, लेकिन जब उससे वहाँ के लोग कपड़े उतारने को कहते हैं तो वो अपने कपड़े नहीं उतार पाती और शर्म के मारे वहाँ से चली जाती है, जिससे आयन उसे काफी डांटता है। केट उससे कहती है कि अभी तुम नई नई हो, कुछ समय बाद तुम भी सही से डांस करने लगोगी। फिर केट खुद ही स्टेज पर डांस करने जाती है। उसे डांस करता देख वहाँ की पब्लिक बहुत खुश होती है, पर तभी जैक उठकर केट को स्टेज से गिरा देता है और उसके गले को खा लेता है। मतलब अभी जैक एक ज़ॉम्बी बन चुका था। इस हमले में केट की मौत हो जाती है। फिर क्लब के लोग जैक को नीचे एक कमरे में बंद कर देते हैं। फिर वो लोग केट को उठाकर अंदर ले आते हैं। इससे आयन काफी घबरा गया था। वो कहता है कि अगर पुलिस को इसके बारे में पता चल गया तो वो उसके क्लब को बंद करवा देंगे और उसे जेल भी हो सकती है। आयान केट की बॉडी को ठिकाने लगाने के बारे में सोच रहा था, पर तभी केट उठ जाती है और उसके सामने से चली जाती है, क्योंकि अब कैट भी एक ज़ॉम्बी बन चुकी थी। फिर वो डांसर के रूम में आती है, उसे देखकर सभी डांसर्स हैरान थे क्योंकि वो पूरी खून में रंगी थी। वो उससे कहती है कि तुम तो मर चुकी थी। इस पर कैट कहती है कि मैं अभी भी ज़िंदा हूँ और अब पहले से भी ज़्यादा ज़िंदा महसूस कर रही हूँ। ये कहकर केट स्टेज पर डांस करने चली जाती है। वहाँ के लोग उसे देखकर हैरान थे क्योंकि वो तो मर चुकी थी। खैर, केट अपना डांस शुरू करती है और इस बार वो पहले से भी ज़्यादा एनर्जी के साथ डांस कर रही थी। ये देखकर वहाँ की पब्लिक और भी ज़्यादा खुश होती है और उस पर बहुत सारा पैसा लुटाने लगती है। इससे आयन भी काफ़ी खुश था। तभी केट वहाँ से एक आदमी को पकड़कर अपने साथ कमरे में ले आती है। सबको लगता है कि वो उसके साथ एंजॉय करने ले गई होगी। कमरे में लाकर केट उस आदमी को खाने लगती है। केट को ऐसा करता देख आयन बहुत परेशान होता है। अब आयन उस रूम को साफ करने को कहता है और ये भी कहता है कि अगर केट किसी को खाती है तो उसे खाने दो। वो ऐसा इसलिए करता है ताकि इससे उसके क्लब की अच्छी खासी कमाई होती रहे। अब केट अपने साथ वाले लोगों को नहीं खाती थी, इस बात का फायदा आयन उठाने लगता है। लिलिथ भी चाहती थी कि वो भी केट की तरह अच्छा डांस करे, इसलिए वो केट के पास खुद को बाइट करवाने जाती है। जब बाकी डांसर्स को पता चलता है कि लिलिथ भी अब एक ज़ॉम्बी बन गई है तो सब उससे नफरत करने लगते हैं। ज़ॉम्बी बनने के बाद लिलिथ भी बहुत अच्छा डांस करने लगी थी। लिलिथ भी एक आदमी को अपने साथ रूम में लाती है, वो उसका मुंह बीच में से चीर देती है और उसे खाने लगती है। ये देखकर वो सभी डर जाते हैं। अब वो आदमी जिसे लिलिथ ने खाया था वो भी एक ज़ॉम्बी बन चुका था। खैर, वो उसे भी उस कमरे में बंद कर देते हैं जिसमें जैक बंद था। फिर आयन रात को अपना क्लब बंद कर देता है। वो सभी डांसर्स को अपने घर भेज देता है। जैसी भी वहाँ से अपने घर जा रही होती है, रास्ते में उसे डेविस मिलता है। वो उससे कहता है कि तुम ये जॉब छोड़ क्यों नहीं देती, तो वो कहती है कि अभी मेरे पास इसके अलावा कोई और चारा नहीं है। वो डेविस से अपने घर के दरवाजे बंद रखने और अपना ध्यान रखने को कहती है। उनकी ये बातें सोल्जर्स का लीडर कैमस सुन लेता है और उसे जैसी पर शक हो जाता है। वहीं क्लब में सोक्स नाम की एक लड़की भी केट के पास ज़ॉम्बी बनने जाती है तो केट उसे भी काट कर ज़ॉम्बी बना देती है। फिर वही तीनों ज़ॉम्बी लड़कियां स्टेज पर डांस करने लगती हैं। वो तीनों ही अब बहुत फेमस हो चुकी थीं और लोग भी उन पर बहुत सारा पैसा उड़ाते थे। वो लड़कियां डांस के बाद लोगों को अपने साथ ले जाती और उन्हें खाने लगती, जिसके बाद वो भी ज़ॉम्बीज बन जाते। फिर क्लब के लोग उन्हें भी उसी कमरे में बंद कर देते। इससे आयन के पास बहुत सारा पैसा आ रहा था, जिससे वो बहुत खुश था। वहीं कैमस के भेजे दो सोल्जर्स उस क्लब से आए दो लोगों को पकड़ लेते हैं और उनसे पूछताछ करते हैं। वो उसी ज़ॉम्बी क्लब की बात कर रहे थे तो उन सोल्जर्स को पता चल जाता है कि ज़ॉम्बीज अभी भी जिंदा हैं। वहीं एक डांसर को ये देखकर अच्छा नहीं लगता कि सब ज़ॉम्बीज बनकर डांस कर रहे हैं। वो आयन से कहती है कि अब उन्हें इसे रोक देना चाहिए, पर आयन ऐसा करने से मना कर देता है और उसे उस क्लब को छोड़ने को कहता है। वहीं जेनी अब ज़ॉम्बी डांसर से जलने लगी थी, इसलिए वो भी जैक के ज़ॉम्बी से कटवा लेती है और ज़ॉम्बी बन जाती है। उसे देखकर एक और डांसर ज़ॉम्बी बन जाती है। वहीं स्टेज पर दो ज़ॉम्बीज डांस करते करते लड़ पड़ती हैं। वो एक दूसरे को खाने लगती हैं और फिर आसपास खड़े लोगों को भी खाने लगती हैं। कुछ लोगों को तो वो उठाकर फेंक देती हैं, तभी उनमें से एक ज़ॉम्बी जाकर नीचे का दरवाजा खोल देता है।
जिससे वहाँ बंद सभी ज़ॉम्बीज खुल जाते हैं। वो उन्हें रोकने की कोशिश करते हैं, पर वो नहीं रोक पाते। तो आयन सबको एक एक गन दे देता है और वो सभी मिलकर उन ज़ॉम्बीज को मारने लगते हैं। उनमें से एक ज़ॉम्बी ब्लाबात्स्की को खा लेता है। तभी वहाँ कैमस अपनी टीम के साथ आ जाता है और ज़ॉम्बीज को मारने लगता है। जब ब्लाबात्स्की सोल्जर्स के सामने आती है तो वो उसे गोली से मार देते हैं। वहीं लिलिथ और सोक आयन को एक चेयर से बांधकर उसे धीरे धीरे खाने लगती हैं। फिर वो दोनों जब एक लेडी सोल्जर को खाने जाती हैं तो वो उनसे हैंड टू हैंड फाइट करके उन्हें मार देती है। वहीं जैसी और डेविस एक जगह पर छुपे थे। सोल्जर्स उनसे पूछते हैं कि क्या तुम्हें भी ज़ॉम्बीज ने काटा है, पर वो उन्हें यकीन दिलाते हैं कि वो अभी भी इंसान ही है। वहीं आयन एक सोल्जर के पास जाता है और उससे खुद को मारने को कहता है, पर वो उसे मारती नहीं है, बल्कि एक जाल में फंसा देती है। वहीं डॉक्टर चेसफील्ड बाहर का दरवाज़ा खोलने लगता है। जब कैमस डॉक्टर से पूछताछ करता है तो हमें पता चलता है कि डॉक्टर ने जानबूझकर ही एक ऐसा वायरस बनाया था जो कि इंसानों को मारने के लिए था। फिर वहाँ और भी डॉक्टर आ जाते हैं और उस क्लब में चेक करने लगते हैं। एंडिंग में जब डॉक्टर चेसफील्ड उस क्लब की जांच पड़ताल कर रहे थे, तभी उन्हें एक बैग मिलता है। जैसे ही वो उसे खोलते हैं, उसमें एक ज़ॉम्बी निकलता है जो उन्हें खा लेता है और यही मूवी एंड हो जाती है। Hope you enjoyed this video. For more such video subscribe to our channel and press the bell icon. और हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको मूवी की स्टोरी और एक्सप्लेनेशन कैसी लगी। Thanks for watching.